अज़े सी तौनू एक अज़े ही थान दे दर्शन दिदार करवान लेके जा रहे हैं जिस्दा इतिहास द्वापर यूगना जुड़िया होया है अते कहा जान दा है कि पांडवा वल्लो इस थान ते पांजी गुफावा अते शिवलिंग दा निर्मान करवाया गया से जिस्तो वाद इस थानों मुक्तेश्वर दाम जानी की मुक्ती दादाम कहा जान दा है ता इस समय सी पोंचे हा उस इतिहासिक स्थान ते जिसना निर्मान पांडवा वल्लो की तक या सी यह जान्दा है कि इस थाहते पांडवा ने अग्यात वास्दे दुरान कुछ समा बिताया सी अते इत्थे ही पांडवा ने पांज गुफामादा निर्मान किता थी इस थाहते अज भी ओर शिव्लिंग मुझूद है जिसनों पांडवा ने स्थापित किता थी शास्त्रा मुताविक मनियेता इस था तो ही पांडवा ने जुद्ध विच जित प्रापत करन्दा वर्मंग्या से था आज से साथे पांच यह यार साल पहले दुवापपर योग में पांडवों को जब बनवास हो गया था बारा साल का तो पूरे हिंदोस्तान का ब्रह्मन करते हुए बार में साल के लास्ट में जहां पंदे है शे महिना जहां रहे जब तब किया पांच गुफों का निर्मान किया वो मंदर से लेकर मेरे पीशे ताकि एक ही गुफा है पांडवों के सबसे बड़े बाई जदिश्टर जी माराज की ये गद्धी है ये उनका अखंड दोना है और ये जो मेरे पीशे है ये द्रोपती माता नाम से रसोई है दो गुफा भी बार है देखने को लेकर काम चल रहा है उसके वज़ा से आप देखनी सकते और दो गु इसवर दाम है इनको मुक्ति का दाम भी कहते हैं इनको जहां मिन्नी हर्दवार भी कहते हैं जहां अस्तियां जल प्रवावी होती है फित्रों का पेंड़दान भी जहां होता है और सबसे विसेस बात बगवान संकर जी ने जहां पांडवों को जीत प्राप्तिका सीर्वा उसके बाद ये रावी नदी पार करके राजा विराट की नगरी जम्मू स्टेट में चलेगे अखनूर चिनाव नदी के ऊपर एक साल का जो अग्यात वास्तावन को उनने वहां काटा था आप पीशे मुड़के गूम के देख लो मंदर के मत्य के उपर टिक्के लगा रखे ह हमने नौ ये नौ देवियों के दर्सन है आपके पीसे बहुत बड़ा टिक्का लगाया जे है बाबा बैरवनाजी महराज आपके पीसे चंदरी टांगी है जे है माता कमला देवी जो के लक्समी माता नाम से दुर्गा नाम से काली नाम से और वैसनवी नाम से जानी जाती ह आप इनको थोड़ा ध्यान से देखोगे, इनके सेर के उपर नाग देवताजी वराजमान, तो अभी जब आप बाहर निकलोगे, बाहर वाली गुफा के दर्सन, ज्यान कक्स वाली गुफा के दर्सन करोगे, तो उस गुफा के सीरे अंदर जाना, और उसकी सत्त को देखना, उसमें सिरी जंतर बना हुआ है, लक्समी माता का जंतर उसके नीचे बैठकर पंडू दिहान लगाते थी, यहां क्रोडों गुणा फाल की प्राप्ति मिलती है, एक विशेस बात और, जो जहां तीन अमामस्या लगातार सनान करता है, उसको हर दोबार के बराबर उन्ये का फा साल राप्त होता है, बोल संकर बगवान की जय है। शिवरात्री सने के मेले इस थानते लगदे हन, अते इस थानू मिन्नी हर्दवार्विक केहा जांदा है। पठान कोर्तों, जतिशर्मा, न्यूजेटिन पंजाव